Welcome friends, Rbse class 11th के hornbill book के पोएट्री पार्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के संजीवनी सीरीज में आपका स्वागत है। आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमने आपके अ फोटोग्राफ पोएम से लिया है। What does the word cardboard denote in the poem? Why has this word been used? Cardboard जो शब्द है वो कविता में उसका क्या अभिप्राय है और वो इसमें क्यों काम में लिया गया है। इसी में एक और प्लस है, what does the word cardboard stand for? Cardboard से क्या तात्पर्य है? आंसर है, the word cardboard has been used for the photograph of the poetess mother. जो शब्द कार्डबोर्ड काम में लिया गया है वो कवित्री की माँ की तस्वीर के लिए काम में लिया गया है, उसके फोटोग्राफ के लिए काम में लिया गया है। This word has been used for the photograph because the poetess mother has already been dead. इस शब्द का फोटोग्राफ के लिए इसलिए प्रयोग किया गया क्योंकि कवित्री की माँ पहले ही मर चुकी है। क्वेश्चन नंबर 2 भी इसी चैप्टर से लिया है, इसी पोएम से। Why did the poetess mother laugh at snapshot? उस फोटोग्राफ की तरफ, उस तस्वीर को देखकर कवित्री की माँ क्यों हंसी थी? आंसर है, the poetess mother laughed at the snapshot to see her cousins and herself strangely dressed for a holiday on the sea beach. कवित्री की माँ उस तस्वीर को देखकर हंसी थी क्योंकि उसकी चचेरी बहनें और उसे अजीब प्रकार की ड्रेस पहनाई गई थी छुट्टी के दिन जब वो समुद्र के किनारे गए थे। She also felt joyed remembering her childhood days. उसे अपने बचपन के दिन याद करके बड़ा आनंद आया। क्वेश्चन नंबर 3 भी इसी चैप्टर से लिया है। What does the poetess mean by their terribly transient feet? कवित्री का इससे क्या अभिप्राय है? उनके भयानक रूप से ट्रांजिएंट फीट का यहाँ पर मतलब है जो कि समाप्त हो जाएंगे वो पेड़, यानी कि ट्रांजिएंट यानी कि टेम्परेरी, अस्थायी। What has not changed over the years, क्या बरसों से नहीं बदला है और वाई, क्यों। और इसी में प्लस है राइट द थीम या मैसेज या central idea of the poem. इसमें से कुछ भी पूछ लिया जाए, थीम, मैसेज, सेंट्रल आइडिया, इन सारे क्वेश्चंस का एक ही आंसर बनाया है।
आंसर है the poetess wants to tell us that human life is transient. कवित्री हमें बताना चाहती है कि मानव जीवन क्षणिक है, अस्थायी है। Whereas the sea और नेचर is permanent, जबकि समुद्र और प्रकृति स्थायी है। The sea has not changed over the years, समुद्र बरसों से नहीं बदला है। But the people who walked on its beach have changed terribly, लेकिन जो लोग इसके तट पर चला करते थे वो काफी बदल गए हैं। यही इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर हमने लिया है the voice of the rain poem से, और क्वेश्चन है what does the rain call herself, बरसात अपने आप को क्या बताती है? आंसर है the rain calls herself the poem of the earth, बरसात अपने आप को पृथ्वी की कविता बताती है। अगला क्वेश्चन भी इसी पोएम से है, how does the rain give life to its own origin, बरसात इसके अपने जनक को किस प्रकार जीवन देती है? और इसी में प्लस है how does the rain make pure and beautify the earth, किस प्रकार बरसात पृथ्वी को शुद्ध करती है और सुंदर बना देती है? आंसर है when the rain descends to the earth she bathes the dry lands, small particles and layers of dust. जब बरसात नीचे आती है पृथ्वी पर तो वो जो सूखी भूमि है और जो छोटे कण हैं और जो धूल की परतें हैं उन्हें स्नान करवाती है। She sprouts the seeds and gives life to plants and animals on the earth. वो बीजों को अंकुरित करती है और पौधों को जीवन देती है और जानवरों को भी जीवन देती है पृथ्वी के ऊपर। Thus she makes pure and beautifies the earth with greenery. इस प्रकार वो पृथ्वी को शुद्ध करती है, सुंदर बना देती है हरियाली से। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी इसी पोएम से है। There is a parallel drawn between rain and music. वहां पर बरसात और संगीत में एक पैरेलल यानी समानता बताई गई है। Explain the similarity between the two. इनमें जो समानता है उसको स्पष्ट कीजिए। प्लस इसी में एक और क्वेश्चन है, how is a song similar to rain. एक गीत की को बरसात के समान कैसे बताया गया है? आंसर है in the last two lines of the poem the poet has drawn a parallel between the rain and music. अंतिम दो पंक्तियों में कविता की में कवि ने बरसात और संगीत में समानता प्रकट की है। A song music is similar to the rain. एक गीत या संगीत बरसात के जैसा होता है।
Because like the rain it also comes out of its birth place. बरसात की तरह ये भी इसके जन्म स्थान से ही आता है। Gives pleasure to the people, लोगों को आनंदित करता है। And returns to its place of origin, और इसके जन्म स्थान पर वापस लौटकर चला जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन हमने लिया है चाइल्डहुड पोएम से। क्वेश्चन है what did the poet think of hell and heaven when he was a child? यानी जब कवि एक बालक था तो वो नर्क और स्वर्ग के बारे में क्या सोचता था? आंसर है when the poet was a child, जब कवि एक बच्चा था, he thought that hell and heaven were real places where a person goes after his or her death. जब कवि एक बालक था वो सोचता था कि इस नर्क और स्वर्ग जैसे कोई स्थान वास्तव में होते हैं, ये वास्तविक स्थान थे जहां एक व्यक्ति उसकी मृत्यु के बाद जाता है। क्वेश्चन नंबर एट भी हमने इसी चैप्टर से लिया, इसी पोएम से। Why does the poet think heaven and hell are imaginary places? कवि क्यों सोचता है कि स्वर्ग और नर्क एक काल्पनिक स्थान है? Why does he say that heaven and hell could not be? वो ऐसा क्यों कहता है कि स्वर्ग और नर्क नहीं हो सकते हैं? इसके आंसर के लिए आपको क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर लिखना है, फिर प्लस लगा के ये आंसर ऐड कर देना है। As a grown up person he thinks that they are imaginary places because they are not found in the books of geography. अब वो बड़ा होकर वह सोचता है कि ये एक काल्पनिक स्थान है क्योंकि ये भूगोल की पुस्तकों में नहीं पाए जाते हैं, उनमें इनका कोई वर्णन नहीं है स्वर्ग और नर्क का। इसमें आप क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर पहले ऐड कर दें। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। What did the poet realise about the adults? ये भी हमने इसी पोएम से लिया है। कवि जो वयस्क व्यक्ति हैं उनके बारे में क्या रियलाइज करता है, उसे क्या पता लगता है। प्लस इसी में एक और क्वेश्चन है, what was peculiar in the behaviour of the adults? यानी कि वयस्कों के व्यवहार में क्या विशेषता कवि ने पाई, क्या देखी। इसका आंसर है the adults talked of love and preached of love. जो वयस्क थे वो प्रेम की बातें करते थे, प्रेम के उपदेश देते थे। But they behaved in a way that was hardly full of love. लेकिन जिस प्रकार वो बिहेव करते थे, व्यवहार करते थे, उसमें प्रेम मुश्किल से ही नजर आता था। There was big difference in what they said and what they did. इसमें बहुत बड़ा अंतर था, वो कहते क्या थे और वो करते क्या थे।
क्वेश्चन नंबर टेन भी चाइल्डहुड से लिया है। What idea does the poet want to convey? कवि क्या हमें संदेश देना चाहता है? What is the theme, message, central idea of the poem? इनमें से भी कोई सा भी पूछ लिया जाए ये आंसर चलेगा। The poet wants to convey the idea that the innocence of childhood stays as long as one is a child. कवि हमें यह संदेश देना चाहता है कि बचपन का भोलापन तब तक रहता है जब तक कोई व्यक्ति बच्चा रहता है, बालक रहता है। When one grows up, जब कोई बड़ा हो जाता है, he begins to lose his childhood innocence, उसके बचपन का भोलापन वह खोता जाता है। A sense of ego develops in his mind, और उसके मन में एक अहम का भाव पैदा होने लगता है। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो हमने आपकी पोएम ली है फादर टू सन, इससे इसका क्वेश्चन लिया है फादर टू सन से। What is the present state of affairs between the father and the son? वर्तमान स्थिति क्या है पिता और पुत्र के बीच में व्यवहार की वर्तमान क्या स्थिति है? और इसका आंसर है the father and the son do not speak. पिता और पुत्र दोनों नहीं बोलते हैं। टू ईच अदर, एक दूसरे से। There is no communication between them, उनके बीच में बातचीत नहीं होती है, कोई संवाद नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी इसी चैप्टर से लिया है। What does the father plan to do? पिता की क्या करने की योजना है? आंसर है the father plans to rebuild the relationship between he and his son like when his son was a small child. वो पिता चाहता है कि उसके और उसके पुत्र के बीच में संबंध सुधर जाए, उसी प्रकार ये संबंध सुधर जाए जिस प्रकार वो एक छोटा बच्चा था, तब उनके बीच में जैसा प्रेम था वैसा ही प्रेम बन जाए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी हमने इसी पोएम से लिया है। Why is the father sad और फील अलोन? पिता दुखी क्यों है या अकेला क्यों महसूस करते हैं? आंसर है the father had brought up the son expecting him to follow his way of life. पिता ने अपने पुत्र का लालन पालन ये सोचकर किया था कि वो जीवन में उनका अनुसरण करेगा। But when the son grows up just the opposite happens. लेकिन जब पुत्र बड़ा होता है तो बिल्कुल इससे उल्टा घटित होता है। So the poor father feel sad and alone. इसलिए बेचारा पिता दुखी और अकेला महसूस करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी इसी पोएम से लिया है। What compromise is the father ready to make? जो पिता है वो क्या समझौता करने को तैयार है?
आंसर है the father is ready to accept his son with all his faults, forgiving him for all the sorrow that the son has given him. पिता तैयार है उसके पुत्र की सब गलतियां माफ करने को। Forgiving him for all the sorrow that the son has given him, उन कष्टों को जो पुत्र ने उसके पिता को दिए हैं उन्हें भी माफ करने को तैयार है। He wants to create a new love out of his sorrow. वो चाहता है दुखों को भूल कर वो एक नया प्रेम पैदा करना चाहता है। फ्रेंड्स, संजीवनी सीरीज में और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में अगले पार्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी। आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.